नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम आपको Axis Direct demat account के बारे में जानकारी देने वाले हैं कि अगर आप लोग शेयर में, स्टॉक्स में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट शुरू करना चाहते हैं, अपना पैसा यहां पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आपको डीमेट अकाउंट ओपन करना होगा। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप online Axis direct demat account open कर सकती हैं और कैसे आप अपना इन्वेस्टमेंट बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ पैसा है और आप इन्वेस्ट करने की सोच रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है। तो इस वीडियो को पहले ही आपको लाइक कर देना है और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए। अब चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और समझते हैं कि कैसे आप online paperless Axis direct demat account open कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं ले चलता हूं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर और आपको सीधा अकाउंट ओपन करना सिखाता हूं।
इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक हमने दिया है, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने Axis Direct लिखा हुआ दिखेगा, उस पर आपको टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे तो उसके बाद आपको अपना नाम और मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। स्टार्ट जर्नी now पर क्लिक करना होगा। उसके बाद क्लिक ऑन गेट स्टार्ट पर आपको क्लिक करना होगा और नीचे आपको दिख रहा है। उसके बाद आपको अपना PAN number, mobile number, email ID और डेट ऑफ बर्थ डाल के गेट OTP पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद क्या होगा कि आपके मोबाइल पर OTP आएगा, वो OTP यहाँ पे एंटर करके वेरीफाई OTP पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपका OTP verify हो जाएगा। क्लिक ऑन नेक्स्ट करना होगा आपको, जो नेक्स्ट का बटन नीचे दिया है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी, वहाँ पे आपको कुछ डिटेल डालनी है, जैसे अपना नाम, marital status, father name, occupation और कंपनी टाइप में आप कुछ भी डाल सकते हैं। साथ ही साथ आपको सही सही एड्रेस डालना है। तो ये सभी डिटेल आपको एकदम एक्यूरेट सही सही भरनी है, जिससे आपको इन फ्यूचर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे अकाउंट बनाना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, कोई हार्ड काम नहीं है, काफ़ी आसानी से आप अकाउंट बना सकती हैं। तो आप यहाँ पे जो भी डिटेल दें वो डिटेल दें जो आपके आधार कार्ड में है, क्योंकि ये ऑनलाइन वेरिफिकेशन होता है तो ये आधार कार्ड के बेस पे ही होता है। अब जैसे ये डिटेल दोगे, नेक्स्ट विंडो पर आपको IFSC code, bank account number और अकाउंट टाइप, आपका अकाउंट सेविंग है तो सेविंग, करेंट है तो करेंट सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। ये भी डिटेल आपको एक्यूरेट सही देनी है, क्योंकि इसी बैंक में आपका पैसा आएगा और इसी बैंक से आपका पैसा कटेगा भी। नेक्स्ट विंडो आएगी, आपको यहाँ पे इनके जो प्लान हैं वो सेलेक्ट करने होंगे, ओपनिंग चार्जेस हैं वो देने पड़ेंगे। जैसे आप स्टार्टिंग में 499 वाला ओपनिंग चार्ज वाला प्लान ले सकती हैं और उसके बाद जब आप पैसे अच्छे कमाने लगें तो ज़्यादा वाला भी प्लान यहाँ पे ले सकती हैं। जैसे इन्वेस्टमेंट प्लस प्लान है जो 1500 का है, काफ़ी अच्छा है, उसे भी ले सकते हैं। ओपनिंग चार्जेस 499 आपको पे करने होंगे। तो एक प्लान आपको इसमें से सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना होगा। ये पेमेंट आप बाद में भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिग्नेचर और बैंक स्टेटमेंट, आधार कार्ड की फ़ोटो और पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी होगी। सभी अपलोड के ऑप्शन आपको दिख रहे हैं साइड में, अपलोड पे क्लिक कर करके सभी को आप अपलोड आसानी से कर सकती हैं। ये भी बहुत ही सिंपल स्टेप है। जब आप इन सभी को अपलोड कर दोगे तो आपके सामने नेक्स्ट बटन दिखेगा, नेक्स्ट पे ओके करते ही अगली विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। वहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए बोलेगा, ओपनिंग चार्ज का आपको पेमेंट करना है जो कि 499 है और अलग अलग भी दिए हुए हैं। पेमेंट करते ही यहाँ पे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपने ये वीडियो कंप्लीट देख ली होगी, आपको पूरा समझ आ चुका होगा कि कैसे आप Axis direct demat account open कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट करके हमें बताइए, हम आपको सॉल्यूशन देने की कोशिश करेंगे। और जिन लोगों ने अकाउंट ओपन कर लिया है वो भी कमेंट करके बताइए कि आपने ओपन किया है या नहीं, इन्वेस्टमेंट शुरू किया है या नहीं। और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाओगे तो ऐसी ही जानकारी आपको इन फ्यूचर मिलती रहेंगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।